Hello friends, welcome to my channel Mechanical Major. Basic info की सीरीज़ में फ्रेंड ये जो आ, मेरा जो क्वेश्चन एंड आंसर वाली जो सीरीज़ चल रही है, अभी जो जितने भी वीडियोस दो तीन आए हुए हैं लास्ट के, उसमें मैंने बेसिकली उन्हीं टॉपिक्स पे वीडियो बनाया है जिसमें मैं जिसमें मेरे जो पिछले वीडियोस थे उसमें कुछ कमेंट्स आए थे कि सर इस टॉपिक पे भी हमको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए और related to training, related to promotion, तो उसमें मैंने वीडियो बनाया था। मेडिकल फैसिलिटी का था तो उसमें मैंने वीडियो बनाया था। आज का वीडियो आप लोग टाइटल देख सकते हैं फ्रेंड्स कि किस टॉपिक पे बना हुआ है। मुझे क्यूरीज आई थी कि सर अगर हम SSC JE exam paper one paper two clear करने के बाद जो हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है उस टाइम जब हमको डिपार्टमेंट के प्रेफरेंसेस फिल करने हैं तो वो आपको क्या लगना, आपको क्या लगता है कि वो किस हिसाब से होने चाहिए, कौन से डिपार्टमेंट का क्या क्या कहना चाहिए कि फ्यूचर कैसा है उसमें, तो उससे रिलेटेड ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ फ्रेंड। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिनको इस टॉपिक के पर्टिकुलरली इन्फॉर्मेशन चाहिए, और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर पुश कर दें, तो आगे आने वाले जो भी अपकमिंग वीडियोस हैं, चाहे वो बेसिक इन्फो के हों चाहे टेक्निकल सेशन के, वो आपसे जल्द से जल्द पहुँच जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। आप लोग देखेंगे अगर एसएससी जो जेई आप लोग देखते हैं तो उसमें जो डिपार्टमेंट्स आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो एक बार मैं आपको कॉल आउट कर दूँ, यहाँ पे आप लोग लिस्ट दे सकते हैं कि कौन से डिपार्टमेंट, कौन सा जो आपका ब्रांच है, चाहे सिविल हो चाहे इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, तो वो कौन कौन से डिपार्टमेंट वाले कौन कौन से ब्रांच वाले को प्रेफर करते हैं। तो अगर हम यहाँ पे इस लिस्ट में देख सकते हैं फ्रेंड्स आप लोग कि एक डिपार्टमेंट में एक एक करके कॉल आउट करना चाहूँगा। एक होता है आप लोगों का सेंट्रल वाटर कमीशन, ओके, उसके बाद होता है सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, तीसरा आप लोगों का मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज, उसके बाद आता है friend border border road organisation का BRO जिसको हम बोलते हैं। दूसरा एक दिया हुआ था directorate of quality assurance naval का, ओके, उसके बाद आ जाता है आप लोगों का central water and power research station, ठीक है। हर एक के बारे में डिटेल आप लोगों को आगे मैं बताऊंगा, अभी सिर्फ मैं जो जो डिपार्टमेंट्स SSC JE के थ्रू रिक्रूट कर रहे हैं उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं। नेक्स्ट आ जाता है आप लोगों का national technical research organisation NTRO, okay. तो ब्रांच वाइज आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स कौन से सिविल वाले एलिजिबल किसमें किसमें है, किसमें इलेक्ट्रिकल है, किसमें मैकेनिकल है, ओके। तो स्टार्ट करता हूँ मैं फर्स्ट से जो हमारा सेंट्रल वाटर कमीशन था, ठीक है। Central water commission friends preference जो है अभी मैं आपको क्लियर कर दूं, प्रेफरेंस मैं इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि क्या क्या प्रेफरेंस और किस हिसाब से आप लोग फिल कर सकते हैं। पहले अगर आप लोग डिपार्टमेंट के बारे में अगर आप लोगों को एक बेसिक इंट्रोडक्शन क्लियर हो जाएगा तब आप लोग खुद उस चीज़ों को डिसाइड कर सकते हैं कि मुझे किस हिसाब से प्रेफरेंस फिल करना है, ओके। तो अगर आप सेंट्रल वाटर कमीशन देखें, central water commission friend generally हमारे जितने भी जो रिवर्स प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, उनसे रिलेटेड वो हमारा सेंट्रल वाटर कमीशन के अंडर में आता है, एक्सेप्ट जो हमारी रिवर गंगा है उसके लिए अलग से ही एक आ, कहना चाहिए कि एक डिपार्टमेंट सेटअप किया गया है। वो जो आप लोग देखेंगे, जो आप लोगों का आप लोग देख सकते हैं कि जो central water and power research station है, ठीक है, तो उसके अंडर में अगर आप लोग देखते हैं तो वो डिपार्टमेंट आता है आपका central ground water board and river Ganga regeneration का। ओके, तो central water commission basically friend अगर आप लोगों को पोस्टिंग मिलती है, जो वर्क एरिया रहता है वो रहता है नियर बाई जो आपके जो रिवर्स हैं, ठीक है, तो रिवर्स के नियर बाई जो भी अगर उसमें कोई प्रोजेक्ट्स हैं या उनसे रिलेटेड कोई भी आपको टेक्निकल पॉइंट्स पे अगर वहाँ पे कुछ काम है तभी SSC JE के कैंडिडेट्स को वहाँ पे रिक्रूट किया जाता है। तो सेंट्रल वाटर कमीशन में अगर आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को पोस्टिंग जो है वो नियर बाय सिटी में भी मिल सकती है, या शॉर्ट ऑफ साइट वर्क अगर है तो नियर बाय अगर कोई डैम्स होते हैं, अगर वहाँ पर कोई हाइडल पावर प्लांट डला हुआ है तो वहाँ पे आप लोगों को पोस्टिंग मिल सकती है, ठीक है। तो जेई का काम बेसिकली फ्रेंड्स अगर हम देखें तो सुपरविजन का रहता है और ground data collection, ground data monitoring का रहेगा। ओके, उस डेटा के हिसाब से ही जो कि जो भी आपके जो हेड्स होते हैं, चाहे ए हो चाहे डबल ई हो, वो इन रिपोर्ट्स को लेके फिर आगे अपने हेडक्वार्टर को फॉरवर्ड करते हैं, ठीक है। तो सेंट्रल वाटर कमीशन अगर आप लोग फिल करते हैं, इस डिपार्टमेंट के बारे में फ्रेंड सुनने को यही आया था, बाकी डेटा आप लोग साइट से क्लियर कर सकते हैं। सेंट्रल वाटर कमीशन में प्रमोशन जो है, ठीक है, as compare to other department वो सेम चल रहा है। एक फ़ायदा सिर्फ ये रहेगा कि यहाँ पे आप लोगों को अगर किसी रिमोट लोकेशन में पोस्टिंग मिलती है तो वहाँ पे आपको कुछ स्पेशल अलाउंसेस भी मिलते हैं, ठीक है। तो सेंट्रल वाटर कमीशन का सिर्फ एक ही एडवांटेज आप लोग मान सकते हैं। सेकंड हम आते हैं फ्रेंड जो हमारा CPWD है, सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट। तो CPWD की पोस्टिंग अगर आप देखें तो ऑल ओवर इंडिया, ठीक है, हर एक बड़े शहरों में CPWD का एक ऑफिस रहता ही है, जो सेंट्रल के जो भी हमारे बिल्डिंग्स हैं, सेंट्रल के जो भी सर्विसेज हैं उनको डील करता है। ओके, अगर आप लोग बड़े मेट्रोज़ की बात करें तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्कोप रहता है CPWD का। ओके, VVIP जो क्वार्टर्स होते हैं वो PWD के मेंटेनेंस में चलते हैं। जो भी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स होती हैं जो स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट की होगी वो पूरा CPWD को ही मेंटेन करना पड़ता है। तो CPWD में स्कोप बहुत ज़्यादा है, अगर आप लोग देखेंगे तो वर्क एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा रहेगा। यहाँ पे एक चीज़ मैं और ऐड करना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो CPWD को बाकी डिपार्टमेंट से कहता है, यहाँ पे पब्लिक एक्सपोजर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। पब्लिक एक्सपोजर समझने का सेंस आप लोग ये समझ सकते हैं कि अगर आप लोग CPWD में पोस्टेड हैं तो वहाँ पे पब्लिक से इंटरेक्शन आप लोगों का बहुत ज़्यादा होगा। लोकल क्राउड हो गई, लोकल पब्लिक होती है, वहाँ पे आप लोगों का पब्लिक इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। बट वहाँ पे वर्क स्कोप भी बहुत ज़्यादा है आप लोगों के, वर्क एक्सपीरियंस भी आप लोगों को अच्छे अच्छे और बहुत मॉडर्नाइज प्रोजेक्ट्स भी आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग की बात की जाए तो प्लेस ऑफ पोस्टिंग आप लोग मान लीजिए कि हर एक जो भी मेन सिटीज़ हैं ऑल ओवर द इंडिया, तो वहाँ पर आप लोगों को पोस्टिंग मिल सकती है। ओके, थर्ड आता है आप लोगों का मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज का। MES से रिलेटेड ऑलरेडी मेरे दो तीन वीडियोस मैं बना चुका हूँ, प्लेस ऑफ पोस्टिंग कैसी है क्या है, उससे रिलेटेड सिर्फ मैं एक चीज़ बोलूँगा, आई बटन में आपको पोस्टिंग से रिलेटेड सैलरी पे पर्क्स अलाउंसेस के बारे में सभी का मैं आई बटन में आप लोगों को लिंक शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप लोग मेरे जो पिछले वीडियोस हैं उसमें MES के बारे में इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। MES से रिलेटेड सिर्फ मैं आप लोगों को ये चीज़ बताना चाहूँगा फ्रेंड कि इसमें एडवांटेज और क्या है जो मैंने पिछले वीडियो में शायद नहीं बताया है। ये रहता है कि यहाँ पे कोई पब्लिक इंटरेक्शन नहीं होता, आपको एक रेस्ट्रिक्टेड एरिया हम बोल लीजिए, या जो आपको एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी वो पूरा डिफेंस लैंड पे ही रहेगा। पब्लिक लैंड में आपको जाके कोई भी काम परफॉर्म नहीं करना है, ना भी आप लोगों की कोई पब्लिक डीलिंग होगी। पब्लिक इंटरेक्शन, पब्लिक एक्सपोजर बिल्कुल ज़ीरो रहता है। आपको सिर्फ जो भी डिफेंस हमारे जो जवान्स होते हैं, ठीक है, या ऑफिसर्स होते हैं, उनसे रिलेटेड ही आपको इंटरेक्शन रहेगा और उन्हीं के एरिया में आपको वर्क करना है, ठीक है। एक चीज़ और MES के बारे में ऐड करना चाहूँगा फ्रेंड्स कि जैसा सुनने को आता है कि क्वार्टर से रिलेटेड कि मुझे भी क्वेरीज आई थी कि सर क्या क्वार्टर्स हमको अलॉट होते हैं, किस तरीके के होते हैं, तो ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में बताया था कि जेईस को टाइप थ्री ऑथराइज्ड हैं। टाइप थ्री अगर हम देखते हैं फ्रेंड्स तो वो होता है, अगर आप लोग देखेंगे तो एक टू बी एच के फ्लैट के बराबर रहेगा, ओके। तो डिपेंड करता है कि उसका कंस्ट्रक्शन डिज़ाइन किस हिसाब से है, बट ऑलमोस्ट आप लोग मान लीजिए टू बी एच के फ्लैट के हिसाब से आप लोगों को अलॉटमेंट होगा क्वार्टर का, बट वो डिपेंड करता है अवेलेबिलिटी उस स्टेशन पे। अगर अवेलेबिलिटी नहीं है तो आपको किसी भी सिविल एरिया में रहने का परमिशन दे दिया जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट डिपेंड करता है, अगर आप लोग देखेंगे तो कैंट एरिया जो कैंटोनमेंट्स होते हैं वो बहुत ही वेल डेवलप्ड होते हैं, ठीक है। डेवलपमेंट के पीछे MES वालों का भी बहुत बड़ा एक सपोर्ट रहता है, बिकॉज जितनी भी सर्विसेज रहती हैं वो MES वालों को ही देखने को मिलती हैं, ठीक है, उन्हीं को ही मेंटेन करना है, सब चीज़ उन्हीं को करना रहता है। तो अपार्ट फ्रॉम दैट अगर हम देखें तो अलॉटमेंट और जो लाइफस्टाइल की बात है, MES में आप लोगों को थोड़ा एक अच्छा लाइफस्टाइल मिल सकता है बिकॉज पब्लिक एक्सपोजर नहीं है, सिविल एरिया में आप लोगों को काम नहीं करना है, सिर्फ डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट के आप लोगों को काम करना है, ओके। थर्ड आ जाता है, फोर्थ आ जाता है फ्रेंड, सॉरी फोर्थ है आप लोगों का बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का। BRO से रिलेटेड मैंने मेडिकल जो उसके फॉर्मेट्स है, मेडिकल सर्टिफिकेट टेस्ट से रिलेटेड मैं एक पूरा डिटेल में वीडियो मेरा आया हुआ था, आई बटन में उसका भी लिंक आप लोगों को मिल जाएगा। Medical test and eligibility criteria जो था MES एंड BRO करके, तो वो टॉपिक आप लोग वो वीडियो में देख सकते हैं। BRO की पोस्टिंग की बात की जाए फ्रेंड तो आप लोग देख सकते हैं कि इनकी पोस्टिंग जनरली रिमोट एरियाज पे होती हैं, ठीक है। इसीलिए इनके जो मेडिकल एग्जामिनेशन है, जो मेडिकल क्राइटेरिया इन्होंने रखा है वो कुछ हाई स्टैंडर्ड्स का रखा है, बिकॉज वहाँ पे आप लोगों को एक बेसिक नेसेसिटी, एक किसी मेट्रो सिटीज़ में आप लोगों को ऐसे पोस्टिंग नहीं मिलेगी। बॉर्डर ऑर्गेनाइजेशन, बॉर्डर से आप लोग समझते हैं फ्रेंड कि जो भी हमारे इंडियन मेनलैंड है तो उससे जो बॉर्डर्स और नियर बाई जो एरिया होंगे touching to the some different country या जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज है वहाँ पे, तो वहाँ पे आप लोगों को पोस्टिंग मिलती है। मोस्ट ऑफ द एरियाज अगर आप लोग most of the posting area अगर आप लोग देखते हैं तो वो आप लोगों को मिल जाएगा जो नॉर्थ ईस्ट का एरिया है, ठीक है। मतलब आप लोग मान लीजिए from straight starting from that Rann of Kutch, जो गुजरात का एरिया राजस्थान से लगता हुआ आप लोगों का पंजाब होते हैं, Jammu Kashmir and then UP Bihar होते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट तक जाएगा, वो आप लोगों का एरिया पोस्टिंग रह सकता है। वहाँ पे मेनली जो है BRO का काम रहता है, ठीक है। BRO में एक चीज़ और मैं बता दूं, BRO वालों को यूनिफॉर्म भी प्रोवाइड किया जाता है। अपार्ट फ्रॉम दैट BRO में कुछ स्पेशल अलाउंसेस और प्रोजेक्ट अलाउंसेस भी आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है, जो बाकी डिपार्टमेंट में आप लोगों को वो अलाउंसेस नहीं मिलेंगे, बिकॉज वो रिमोट लोकेशन अलाउंसेस का स्पेशल एक पैकेज आप लोगों को रहता है, being a very far long place, ठीक है। तो यह होगा आप लोगों का BRO की पोस्टिंग से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन थी। नेक्स्ट आ जाता है आप लोगों का central water and power research स्टेशन, ठीक है। यहाँ पे जूनियर इंजीनियर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल तीनों को प्रेफरेंस दिया गया है। अगर आप लोग देखते हैं friend, central water and power research station जो है, इसका हेडक्वार्टर अगर आप लोग देखते हैं वो पुणे में एस्टैब्लिश है। तो वहाँ से ही आपके जो भी आ, पहले मैं वर्क एक्सपीरियंस इसका बारे में बता दूं कि वर्क्स क्या क्या रहते हैं। तो हमारे जो वाटर से रिलेटेड जो भी हमारी टेस्टिंग हो गई, उनसे रिलेटेड कोई भी डेवलपमेंट है, ठीक है, या उसमें क्या हम मॉडर्नाइज कर सकते हैं, हमारे जो भी रिवर्स हैं, जितने भी रिवर्स हमारे ऑल ओवर इंडिया फ्लो करती हैं, उनसे रिलेटेड जो भी वहाँ पे रिसर्च का काम होगा, ठीक है, उनके टेस्टिंग से रिलेटेड उसमें किस तरीके का हम एडवांसमेंट क्या कर सकते हैं, ठीक है, रिवर्स प्रोजेक्ट में उससे रिलेटेड वहाँ पे पूरे रिसर्च के वर्क्स होते हैं जो पुणे में एस्टेब्लिश हैं, ठीक है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग अगर बात की जाए फ्रेंड तो हेडक्वार्टर पुणे ही दिखाता है, उनके अगर कुछ ब्रांच होंगे वहाँ आप लोगों को पोस्टिंग के लिए भेजा जा सकता है, राइट। अगर ये हम देखते हैं तो 2016 से ये डिपार्टमेंट ऐड हुआ था आप लोगों के SSC JE के लिए। उससे पहले ये हमारे SSC JE में सिर्फ चार डिपार्टमेंट हुआ करते थे। अगर मैं ऐड करूँ तो, तो वहाँ पे होता था आप लोगों का C P W D, central water commission, border road organisation, Farakka barrage, M E S, okay. तो ए, ये आप लोग पांच डिपार्टमेंट होते थे। इसके बाद दो तीन डिपार्टमेंट और ऐड कर दिए गए हैं जो SSC JE एग्जाम्स में कंडक्ट होते हैं, ओके। नेक्स्ट आ जाता है फ्रेंड्स, सॉरी टू मेंशन, मैं एक डिपार्टमेंट आप लोग को स्टार्टिंग में भूल गया था, वो था आप लोगों का फरक्का बराज का, ठीक है। ये फरक्का बराज के बारे में फ्रेंड्स अगर आप लोग कहीं पे भी गूगल में भी स्टडी करना चाहते हैं तो अगर आप लोग वहाँ देखेंगे तो फरक्का बराज अगर आप लोग लोकेशन देखते हैं तो एक ये जो बैरेज है, barrage is short of your dam, तो डैम ये कंस्ट्रक्ट किया गया है in the river Ganga, okay. Location अगर आप लोग देखते हैं तो आप लोगों ने नाम सुना होगा मालदा टाउन का, वेस्ट बंगाल में, ओके। सो मालदा टाउन से नियर बाई एरिया में ये एक बैरेज बना हुआ है जिसका स्पेशल रिक्रूटमेंट किया जाता है SSC JE के थ्रू। प्लेस ऑफ पोस्टिंग वो सिंगल रहेगी, आइदर आपको अगर उसका कोई नियर बाई हेडक्वार्टर रहेगा वहाँ पे अटैच किया जा सकता है, अदरवाइज प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपकी Malda town near in West Bengal ही रहेगी, ठीक है। तो ये एक स्पेशल पोस्टिंग अगर आप लोग मान सकते हैं, बिकॉज बाकी पोस्टिंग के लिए आप लोगों को ऑल ओवर इंडिया पोस्ट किया जा सकता है बाकी डिपार्टमेंट में, बट फरक्का बराज का लोकेशन सिर्फ एक ही स्पेसिफाइड है, ओके। नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं तो director directorate of quality assurance, ठीक है। क्वालिटी एश्योरेंस की बात आती है फ्रेंड तो आप लोग चाहे आर्मी नेवी एयरफोर्स के हो जाए, वहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, एक director general of quality assurance होता है, ठीक है, एक डायरेक्टर ऑफ क्वालिटी एश्योरेंस दिया गया है जो नेवल के लिए है। इसका नेवल आर्मामेंट इंस्पेक्टोरेट से कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। एनएआई का डिपार्टमेंट जो है वो अलग है, quality assurance although it comes under it, but हमारी जो प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहेगी SSC JE की, वो हमारा क्वालिटी एश्योरेंस नेवल पे रहेगा। वहाँ पे आपको जो भी मॉडर्नाइज्ड वेपन्स हैं, ठीक है, उससे रिलेटेड जो भी उसमें हमारा जो भी टेक्निकल नॉलेज या टेक्निकल स्किल्स लगेगा उससे रिलेटेड आप लोगों को पोस्ट किया जाता है, ठीक है। हेडक्वार्टर अगर आप लोग देखते हैं तो इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में।
अपार्ट फ्रॉम दैट इसके बहुत सारे लोकेशंस में पोस्ट्स हैं जहाँ पे आप लोगों को पोस्टिंग दी जा सकती है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का directorate of quality assurance naval का। नेक्स्ट आ जाता है आप लोगों का national technical research organisation N T R O जिसको बोला जा रहा है, ठीक है। अगर आप लोगों के इसका गूगल में अगर इसको सर्च करें, इस डिपार्टमेंट के बारे में देखें फ्रेंड, ये बहुत कहना चाहिए कि बहुत ही अच्छा डिपार्टमेंट है। अच्छा इस द सेंस इसलिए बोल सकते हैं बिकॉज इसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन ये आप लोगों का रॉ है, ठीक है, रिसर्च एनालिसिस विंग जो इंडिया का है। तो रॉ के अंडर में अगर ये it directly works under PMO, prime minister office में ये वर्क होता है, हेडक्वार्टर जो उसका है दिल्ली में है, ठीक है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग अगर आप लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पे आप लोगों को किसी और भी प्लेस में अटैच किया जा सकता है, हेडक्वार्टर इनका दिल्ली रहेगा, ठीक है। तो अगर हम ओवरऑल देखते हैं फ्रेंड, तो जितने भी मैंने अभी छः सात डिपार्टमेंट्स के बारे में आप लोगों को बताया है, अगर मैं प्रेफरेंस फिल करूं, मैं एज आ अगर मैं कैंडिडेट हूँ, न्यू कैंडिडेट, और मैं चाहता हूं कि SSC JE में मैं अपना अलॉटमेंट करूं या प्रेफरेंस फिल करूं डिपार्टमेंट्स का, तो सबसे पहले मैं अगर सोचता हूं तो अगर आप लोग पब्लिक एक्सपोजर पे जाना चाहते हैं तो मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस रहता है cpwd का, ठीक है, बिकॉज वहाँ पे पब्लिक एक्सपोजर है, वहाँ पे वर्क्स अच्छे अच्छे मिलते हैं आपको, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स भी मिल जाएंगे, वहाँ पे आपको को स्किल्स आप लोग डेवलप कर सकते हैं, इंजीनियरिंग एप्लीकेशंस आप लोग को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करने मिल सकता है। ओके, सेकंड प्रेफरेंस अगर मैं बोलूँ कि मुझे एक सेफर साइड चलना है, मुझे अच्छे डेवलप्ड चीज़ें दिखनी है, कुछ नई नई चीज़ें सीखना है, ठीक है, रिलेटेड टू योर इंजीनियरिंग अगर बोला जाए, तो वहाँ पे मैं आप लोगों को बोलूँ कि वहाँ पे आप लोग प्रेफरेंस डाल सकते हैं फिर MES का, उसके बाद आप लोग डाल सकते हैं directorate of quality assurance naval का, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है फ्रेंड्स, अगर आप लोग साइट वर्क और जो कहना चाहिए कि पावर प्लांट या पावर प्रोजेक्ट से रिलेटेड अगर थोड़ा बहुत इंटरेस्ट रखते हैं तो आप लोग जा सकते हैं फ्रेंड जो हमारा सेंट्रल वाटर कमीशन है, एक डिपार्टमेंट वो आ जाता है आप लोगों का। नेक्स्ट आ जाता है central water and power research station, ठीक है, तो ये डिपार्टमेंट का आप लोग प्रेफरेंस पहले डाल सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं सिर्फ ये बोलूँ फ्रेंड, अगर आप लोग फिजिकली फिट समझते हैं और जो मेडिकल क्राइटेरियाज दिया गया है BRO के लिए अगर आप लोग फुलफिल करते हैं तो वो डिपार्टमेंट को आप लोग ऊपर प्रेफरेंस में रखिएगा, अदरवाइज BRO को आप लोग लास्ट प्रेफरेंस में डाल सकते हैं जिनको मेडिकल क्राइटेरिया से रिलेटेड कुछ भी डाउट है, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे क्लियर कट मेंशन है फ्रेंड्स, अगर आप लोग BRO के क्राइटेरिया में फुलफिल नहीं होते, आप लोगों को BRO अलॉट होता है, वहाँ मेडिकल आप लोग अगर पास नहीं हो पाते after permanent and temporary unfit conditions also, उस केस में आपका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ को थोड़ा सा सोच के एक बार आप लोग प्रेफरेंस फिल कीजिएगा। नेक्स्ट, अगर मैं अपना प्रेफरेंस भरूँ, पर फाइनल लिस्ट आउट करना चाहूँगा कि मेरा प्रेफरेंस क्या-क्या रहता अगर मैं SSC JE form अभी फिल कर रहा हूँ, बिकॉज लास्ट टाइम मुझे अपना प्रेफरेंस याद है जब मैंने 2013 का फॉर्म फिलअप किया था तो उसमें मैंने सबसे पहला प्रेफरेंस रखा था सेंट्रल वाटर कमीशन, उसके बाद था MES, MES के बाद मैंने जो cpwd था वो रखा था, उसके बाद था मेरा bro, bro के बाद फरक्का बराज, ठीक है। फरक्का बराज मैंने आखिरी में रखा था, bro को मैंने सेकंड लास्ट रखा था आउट ऑफ 5 डिपार्टमेंट्स, जिससे cwc का मेरा cutoff क्लियर नहीं होने की वजह से मुझे MES अलॉट हुआ था, ठीक है। हर एक डिपार्टमेंट का उस टाइम cutoff अलग-अलग डिक्लेयर था। आउट ऑफ अगर मैं 600 काउंटर करूं तो 416 मार्क्स जो थे वो थे cutoff आपका सेंट्रल वाटर कमीशन का, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर मैं MES का देखूं तो MES का cutoff जो था वो 360 मार्क्स का कुछ गया था, ठीक है। तो अगर हम ये देखते हैं ओवरऑल के cutoff कितना जा रहा है तो 360 MES का था आउट ऑफ 600, जिसमें इंटरव्यू 100 का था, ठीक है। अभी इंटरव्यूज़ नहीं होते। तो अगर cwc का cutoff ज़्यादा जाता है, अगर आप लोग इस चीज़ों से अगर लास्ट के जो भी रिजल्ट्स आए उनसे अगर आप लोग कंपेयर करना चाहते हैं, डिपार्टमेंट वाइज भी cutoff रहता है, ठीक है। तो मैं इसलिए मैंने प्रेफरेंस अगर मैं फिल करूँ तो प्रेफरेंस में फाइनली आप लोगों को एक कट टू कट बता दूं कि क्या-क्या प्रेफरेंस आ सकता है, ठीक है। तो पहला रहता मेरा MES का, दूसरा रहता cpwd, थर्ड रहता सेंट्रल वाटर कमीशन, ठीक है, फोर्थ रहता directorate of quality assurance naval, fifth रहता आप लोगों का central water and power research station, ठीक है, सिक्स्थ रहता आप लोगों का national technical research organisation, okay, उसके बाद रहता फरक्का बराज, उसके बाद रहता बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। BRO आप लोग ऊपर में किसी भी पोजीशन पे शफल कर सकते हैं अगर आप लोग इन चीज़ों पे वर्क करने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो, ठीक है। इस वीडियो में फ्रेंड मैं ये नहीं बोलना चाहता कि कोई डिपार्टमेंट ख़राब है या कोई डिपार्टमेंट अच्छा है, ठीक है। मैं सिर्फ एक एनालिसिस आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। इस वीडियो के थ्रू सुन के अगर आप लोगों को और भी कुछ डिटेल चाहिए तो आप लोग गूगल में सर्च कर सकते हैं हर एक डिपार्टमेंट के बारे में, जो इनका अबाउट अस का कॉलम रहता है, वहाँ पे जाके आप लोग डिपार्टमेंट की हिस्ट्री के बारे में, इनके जो भी स्कोप है, वर्किंग प्रोसीजर क्या है, उन चीज़ों को आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। मेरा सिर्फ एम ये है कि आप लोगों को डिपार्टमेंट प्रेफरेंस से रिलेटेड जो डाउट था, ठीक है, तो सबसे पहले ये टॉपिक आता है कि डिपार्टमेंट में होता क्या है वो हम समझ जाएं, उसके बाद ही हम डिपार्टमेंट में एंटर करें। तो वीडियो में मैंने इसलिए सबसे पहले आप लोगों को हर एक डिपार्टमेंट का छोटा सा एक इंट्रोडक्शन दिया है। उसके बाद मैंने डिपार्टमेंट वाइज प्रेफरेंस भी बता दिया, ठीक है, कि आप लोग किस तरीके से इन चीज़ों का एनालिसिस कर सकते हैं कि प्रेफरेंस आप लोगों को फिल कैसे करना है, ठीक है। उसके बाद मैंने अपना एक टेंटेटिव प्रेफरेंस बताया है, ठीक है। इसको ये मत समझिएगा कि यही फाइनल है और हम इसको पूरा का पूरा एज इट इज़ कॉपी कर दें। आप लोग इन चीज़ों के बारे में खुद से एनालिसिस कर लीजिए एक बार कि जब भी आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम जाएंगे वहाँ पे आप लोगों को प्लेस ऑफ पोस्टिंग भी पूछा, सॉरी प्रेफरेंस ऑफ डिपार्टमेंट पूछा जाएगा। उसके बाद योर प्लेस ऑफ पोस्टिंग जो स्टेट वाइज प्रायोरिटी रहती थी, पहले वो पूछा जाता फिर उन्हें बंद किया था, ठीक है। तो वो आप लोगों से पूछ सकता है कि कौन-कौन से स्टेट में आप लोग वर्क करने के प्रायोरिटी रखते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग फिल कर सकते हैं। So from my side I have given the tentative preference for the department for clearing the SSC JE exam, ठीक है। तो जिन लोगों को भी ये प्रेफरेंस सही लगता है एक बार अपने हिसाब से एनालिसिस करके ही आप लोग डिपार्टमेंट का प्रेफरेंस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फिल कीजिएगा, ठीक है। और अगर कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या डिपार्टमेंट से रिलेटेड, कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके इन चीज़ों को जरूर क्लियर कर सकते हैं। Apart from that Telegram channel का लिंक भी है कमेंट बॉक्स में, हर एक कमेंट को प्रॉपरली रिप्लाई करना नहीं बनता। अगर वन टू वन इंटरेक्शन होना है तो आप लोग टेलीग्राम चैनल जो है, चैनल, चैनल का लिंक अवेलेबल है, वहाँ पे क्लिक करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे जो भी आप लोगों के क्वेश्चन हैं, क्वेरीज हैं, वो आप लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। वीडियो जिनको भी अच्छा लगे वो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर पुश कर दें, तो आने वाले जो भी अपकमिंग वीडियोस हैं वो जल्द से जल्द आप तक पहुँच जाएंगे। Thank you friends.